तो आज हम जाने वाले हैं प्रोग्रामिंग के कुछ हिस्ट्री के बारे में। ओके, ये रहेगा कि कैसे हाई लेवल लैंग्वेज हुआ था और जावा से रिलेटेड कुछ कॉन्सेप्ट के बारे में जानेंगे, जो कि इंटरव्यू में मोस्ट फ्रैंकली आस्क्ड क्वेश्चनों में से एक होता है। ओके, तो चलिए अपने टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला मेरा क्वेश्चन है, what is machine level language. Basically machine level language होता क्या है, इसके बारे में जानेंगे। ओके, तो सबसे पहले आपको बताता हूँ कि मशीन जो लेवल होता है, जो हमारा कंप्यूटर होता है, वो केवल मशीन लेवल लैंग्वेज को ही समझता है, अदर कोई भी लैंग्वेज को नहीं समझता है। जो हमारा माइक्रो प्रोसेसर होता है वो ट्रांजिस्टर से मिलकर बना होता है, वो केवल जो बाइनरी फॉर्मेट का जीरो वन होता है इसी लैंग्वेज को हम समझते हैं। ताकि हम कुछ भी इनपुट अपने कंप्यूटर को देते हैं, जब वो हमारे डिवाइस में सेव होता है तो वहाँ पर वो जीरो वन के ही फॉर्मेट में सेव होता है, इसी को मशीन लेवल लैंग्वेज कहते हैं। ओके, तो देखिए हम बताते हैं यहाँ पे, machine level language is a low level language. In other words, a computer can understand only machine level language. ये कंप्यूटर होता है वो केवल ही केवल मशीन लेवल लैंग्वेज को ही समझता है। It was the style of programming practice in the decades of 1940। 1940 में जो प्रोग्रामिंग करने का स्टाइल था वो मशीन लेवल लैंग्वेज में ही था, जो कि प्रोग्रामिंग करने में बहुत ही डिफ़िकल्टीज होगा। जरा एज्यूम करके देखिए कि जीरो वन जीरो वन के रूप में हम अगर कोडिंग करना चाहिए तो कितना डिफ़िकल्टीज होगा हमारे लिए लिखने के लिए, समझने के लिए कि क्या लिखे ना लिखे, काफ़ी डिफ़िकल्टीज होगा। ओके, और जो इस टाइम हम प्रोग्रामिंग करते हैं वो हाई लेवल लैंग्वेज में करते हैं, जो हमारे लिए काफ़ी ईजी होता है। ओके, तो नेक्स्ट कॉन्सेप्ट की ओर बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट कॉन्सेप्ट क्या है? तो नेक्स्ट कॉन्सेप्ट हमारा है what are the limitation of machine level language. Machine level language की लिमिटेशन क्या थी? ओके, ये आपको मैं दिखाना चाहता हूँ। तो देखिए, पहला, understanding it is very difficult, समझना काफ़ी डिफिकल्ट है। मान लीजिए जीरो वन जीरो वन में कुछ लिखा हुआ बाइनरी फॉर्मेट में, वो हमको समझने के लिए, ह्यूमन बीइंग के लिए एट काफ़ी डिफिकल्टी था। सबसे पहली प्रॉब्लम तो इसकी लिमिटेशन ये थी। और दूसरी क्या थी, they are error prone. अगर उसमें किसी प्रकार का एरर आ गया तो एज ए ह्यूमन बीइंग हमें फाइंड करने में काफ़ी प्रॉब्लम होती थी, काफ़ी मक-, मकसद करने पड़ता था इसको कैसे एरर को दूर करें। ये दूसरी ये प्रॉब्लम थी। तीसरी क्या था, debugging becomes extremely difficult. Debugging करना इतना डिफिकल्टी था कि जीरो वन जीरो में आप काफ़ी कन्फ्यूजन, आप सोच कर देखिए, इमेजिन करके देखिए उसमें जो लोग प्रोग्रामर होंगे वो कितनी डिफिकल्टीज से कोडिंग करते होंगे। Okay, all operation code have to be remember. अब जितनी भी उसमें अगर आपको ऑपरेशन करना है तो कि हर एक का कोड याद करना पड़ता है कि इस कोड से इसके लिए ऑपरेशन परफॉर्म होता है और ये कोड से ये ऑपरेशन परफॉर्म होता है, क्योंकि सभी बाइनरी में लिखे थे और हमको फॉर्मेट को याद करना पड़ता है। सबसे बड़ी प्रॉब्लम तो ये थी। ओके, तो ये कुछ लिमिटेशन थी मशीन लेवल लैंग्वेज की। ओके, अब अपने नेक्स्ट कॉन्सेप्ट की ओर बढ़ते हैं। ओके, तो अगला क्वेश्चन क्या है, what is assembly level language. High machine level language के बाद में प्रोग्रामरों ने एक लैंग्वेज को डेवलप किया जिसे बोलते हैं machine assembly level language. Okay, जो ये असेंबली लेवल लैंग्वेज था बेसिकली निमोनिक्स को यूज करता है। तो मतलब इसका क्या हुआ कि किसी ऑपरेशन को आप परफॉर्म करना चाहते हैं तो वहाँ पर आपको एक पर्टिकुलर वर्ड दिया गया था कि इस वर्ड से ये ऑपरेशन परफॉर्म होता है, इससे ये ऑपरेशन परफॉर्म होता है, इस टाइप की दिया गया था। तो compare to machine level assembly level language में थोड़ा कोडिंग करना ईजी हो गया था। ओके, तो अब समझते हैं थोड़ा असेंबली लैंग्वेज बारे में। Assembly level language is a low level programming language in which mnemonics, जिसकी कोडिंग होती थी वो निमोनिक्स फॉर्मेट में होती थी, were use for decoding decoding and this style of programming was practice in the decades of 1950। After 10 year बाद असेंबली लेवल लैंग्वेज आया जिसमें निमोनिक की हेल्प से कोडिंग किया जाता था। तो बेसिकली निमोनिक्स जो कॉन्सेप्ट होते थे उसकी दिखाते हैं आपको कुछ। जैसे अगर आपको मूव करवाना हो एक एक जगह से दूसरे जगह को फाइल ट्रांसफर करना है तो वहाँ पर ये मूव यूज करते हैं। दो नंबरों को अगर ऐड करना है तो वहाँ पर आपको ऐड लिखना पड़ता था, दो नंबरों को अगर सब्ट्रैक्शन करना पड़ता था वहाँ पर सब लिखते थे। ऐसे कुछ फॉर्मेट दिए गए थे, इन फॉर्मेटों को आपको याद करना पड़ता था। लेकिन अब ये जो यहाँ पर ये लैंग्वेज था असेंबली लेवल लैंग्वेज था, लेकिन जो हमारे माइक्रो प्रोसेसर वो केवल मशीन लेवल लैंग्वेज ही समझता है। ओके, तो सबसे पहले इसको क्या करते थे हम असेंबली लेवल लैंग्वेज को मशीन लेवल लैंग्वेज में कन्वर्ट करते थे, देन उसको बाद हम यूज करते थे। तो थोड़ा compare to machine level language में असेंबली लैंग्वेज हमारे लिए ईजी हो गया था कि हम थोड़ा सा कॉन्सेप्ट याद कर लेते थे और इसकी हेल्प से हम अपने काम को जो हमारा रिक्वायरमेंट था वो हम परफॉर्म कर पाते थे। ये 1950 आफ्टर 10 ईयर बाद। ओके, अब थोड़ी हम असेंबली लैंग्वेज के बारे में और जानते हैं। तो what are the limitation of assembly level language, assembly level language की लिमिटेशन क्या थी इसके बारे में हम जानते हैं। Okay, the programmer had to know the internal structure of micro processor. Programmer को ये जाना पड़, जाना पड़ता था कि जो हमारा माइक्रो प्रोसेसर है उसका इंटरनल स्ट्रक्चर क्या है। एक सबसे बड़ी ये प्रॉब्लम थी। Okay, assembly level language varies for each micro processor, और हर एक जो असेंबली लैंग्वेज लैंग्वेज था वो हर एक माइक्रो प्रोसेसर के लिए उसका अलग कॉन्सेप्ट रहता था। सबसे बड़ी एक ये प्रॉब्लम थी। सबसे पहले आपको जाना पड़ेगा कि माइक्रो प्रोसेसर का इंटरनल स्ट्रक्चर क्या है, उसके बेसिस पे आपको कोडिंग करनी है। ओके, ये इसकी कुछ डिसएडवांटेज थी। तो सबसे पहले हम माइक्रो जिसमें निमोनिक्स की हेल्प से हम कोडिंग करते थे, सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ ये है। ओके, नेक्स्ट कॉन्सेप्ट की ओर बढ़ते हैं, what is an assembler. Okay, basically assembler एक सॉफ्टवेयर है जो क्या करता है असेंबली लेवल लैंग्वेज को असेंबली लेवल लैंग्वेज से मशीन लेवल में कन्वर्ट करने का काम करता है बेसिकली। ओके, क्योंकि हम ये जानते हैं कि जो हमारा माइक्रो प्रोसेसर होता है वो केवल केवल मशीन लेवल लैंग्वेज को ही समझता है, अदर किसी भी लैंग्वेज को नहीं समझता है। तो यही काम हमारा असेंबलर करता था कि an assembler is a software which convert an assembly level language code to machine level code.
जो हमारा असेंबलर था वो असेंबली लेवल लैंग्वेज को मशीन लेवल लैंग्वेज में कन्वर्ट करने का काम करता था, जिससे कि हम अपने डिजायरेबल आउटपुट को परफॉर्म कर पाते थे। ओके, तो कुछ असेंबलर का हम आपको नाम बताते हैं, माइक्रोसॉफ्ट असेंबलर और नेटवाइड असेंबलर, ये थे प्रचलित काफ़ी। आई होप आप समझ पाए होंगे कि असेंबली लैंग्वेज क्या था। असेंबली लैंग्वेज को हम यूज करते थे निमोनिक्स को, जो कि असेंबली, और इसमें हम एक हमारे पास, हाँ, हम ये जानते हैं कि जो हमारा माइक्रो प्रोसेसर है वो केवल मशीन लेवल लैंग्वेज को ही समझता है। ओके, तो हम असेंबली लैंग्वेज डायरेक्ट इस कोड को अपने माइक्रो प्रोसेसर के पास भेज नहीं सकते थे, तो इसके लिए हम असेंबली लेवल से मशीन लेवल कन्वर्ट करने के लिए हम असेंबलर को यूज करते थे। गॉट इट माई पॉइंट? चलिए नेक्स्ट पॉइंट की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट कॉन्सेप्ट क्या है? What is a high level language? जो इस समय हम कोडिंग करते हैं ये बेसिकली हम हाई लेवल लैंग्वेज में करते हैं। ओके, जो कि compare to machine level language और असेंबली लेवल लैंग्वेज से काफ़ी इजी टू अंडरस्टैंड है as a human being. Okay, अब इसके बारे में हम थोड़ा जानते हैं। High level programming language uses English like word and symbol. जो हाई लेवल लैंग्वेज होती है वो इंग्लिश और सिंबलों को यूज करता है। Okay, and simplified programming. This approach of programming came into existence in the decades of 1960 and currently, अब ये प्रोग्रामिंग कब आया था कॉन्सेप्ट? 1960 में था और अभी भी करेंटली भी ये यूज हम लोग करते हैं। We make use of this approach for coding application, और इस अप्रोच को आज भी हम कोडिंग डेवलप एप्लीकेशन को डेवलप करने के लिए करते हैं। ओके, तो आई होप आप समझ पाए होंगे। सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये थी जो ये हाई लेवल लैंग्वेज थी, अब हम अब ये हम जानते हैं कि माइक्रो प्रोसेसर केवल और केवल मशीन लेवल लैंग्वेज को ही कन्वर्ट करता है, तो हमको एक सॉफ्टवेयर की नीड पड़ेगी जो कि हमारे हाई लेवल लैंग्वेज को मशीन लेवल लैंग्वेज में कन्वर्ट कर सके। जैसे हमारा असेंबली लेवल लैंग्वेज था, अब वो उसको कन्वर्ट करने के लिए हमारे पास एक असेंबलर था जो कि असेंबली लेवल लैंग्वेज को मशीन लेवल लैंग्वेज में कन्वर्ट कर देता था असेंबलर। तो इसी तरह से हमारे हाई लेवल लैंग्वेज भी एक सॉफ्टवेयर बनाया गया जो क्या काम करता था कि हाई लेवल लैंग्वेज को मशीन लेवल लैंग्वेज में कन्वर्ट करता था। ओके, तो वो कौन सी सॉफ्टवेयर है, चलिए उसके बारे में आपको बताते हैं। व्हाट इज ए कंपाइलर? वही सॉफ्टवेयर है जो हाई लेवल लैंग्वेज को मशीन लेवल लैंग्वेज में कन्वर्ट करने का काम करता है, वो है कंपाइलर। ओके, तो इसके बारे में हम जानते हैं। A compiler is a software which convert high level language code to machine level code. जैसे C and C plus plus compiler होते हैं, इसमें भी हम जो coding and C and C plus में करते हैं कोडिंग, वो हाई लेवल की हेल्प से करते हैं। तो इसमें भी एक कंपाइलर होता है जो कि C and C plus plus में यूज करते हैं कंपाइलर को, जो कि काम क्या करता है, हाई लेवल लैंग्वेज को मशीन लेवल लैंग्वेज में कन्वर्ट करता है। High level language code to be byte code. अब बेसिकली क्या होता है कि जावा में आप बात करते हैं, ये तो सी में हो गया था, सी में डायरेक्ट क्या होता है कि हाई लेवल कोड को सीधे कन्वर्ट कर दिया जाता है मशीन लेवल लैंग्वेज में। लेकिन जावा के केस में थोड़ा सा डिफरेंस है, ट्विस्ट है, तो बताता हूँ कि जावा के कोड में क्या होता है कि हाई लेवल लैंग्वेज को सबसे पहले वाइट कोड में कन्वर्ट किया जाता है, वो जावा स्यूडो कंपाइलर की हेल्प से काम किया जाता है। अब थोड़ा इसीलिए बताते हैं कि जावा इसी कारण से जो है प्लेटफॉर्म इंडिपेंडेंट है। जैसे कि सबसे पहले ये हाई लेवल कोड को डायरेक्ट मशीन लेवल कोड में जावा में नहीं कन्वर्ट होता है, ये वाइट लेवल कोड में होता है। जो वाइट लेवल कोड होता है वो प्लेटफॉर्म इंडिपेंडेंट होता है कि आप अगर वो कोड को कंपाइल किए हैं विंडो में तो उससे आप एग्जीक्यूट कर सकते हैं, माइक्रो विंडो भी कर सकते हैं, मैकिंटोश में भी करते हैं और लाइनक्स में भी कर सकते हैं। ओके, ये था कंपाइलर का रोल। बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट ये है जावा की बिहाफ से। ओके, तो अपने नेक्स्ट कॉन्सेप्ट की ओर बढ़ते हैं। Can Java be use in embedded system? क्या जावा को हम एम्बेडेड सिस्टम में यूज कर सकते हैं? तो I hope आपको मैं बताता हूँ एम्बेडेड सिस्टम क्या होता है। सबसे पहले इसके बारे में, जो सेंसर होते हैं, जीपीएस होते हैं, ये सब जो बनते हैं एम्बेडेड सिस्टम से बनते हैं। ओके, एम्बेडेड सिस्टम होते हैं ये सब। माइक्रो ओवन जो होते हैं सब एम्बेडेड सिस्टम पे बेसिस होते हैं। जावा एमई, एमई मतलब micro edition, can be use to develop embedded application. It was previously known as J two M E. It can be used as an alternative to C and C plus plus, which normally are used in coding embedded application. Java ME की हेल्प से हम एम्बेडेड सिस्टम को डेवलप कर सकते हैं। ओके, अब बेसिकली जो सी लैंग्वेज आज भी इतना पॉपुलर क्यों जानते हैं, इसका रीजन एक ही है कि जिसकी एग्जीक्यूशन होती है बहुत ही फास्ट होती है, बहुत ही फास्ट। सीधे हम उससे हाई लेवल से मशीन लेवल लैंग्वेज में कन्वर्ट कर देते हैं। लेकिन जावा हम क्या करते हैं कि हाई लेवल को पहले हम वाइट कोड में कन्वर्ट करते हैं, वाइट कोड से बाद हम मशीन लेवल लैंग्वेज में कन्वर्ट करते हैं। तो थोड़ा देखिए यहाँ पर एग्जीक्यूशन होने में टाइम लग रहा है, लेकिन सी में ऐसा नहीं होता है, सीधे हाई लेवल लैंग्वेज को हम मशीन लेवल में कन्वर्ट कर देते हैं। यही कारण है कि सी जो है काफ़ी फास्ट लैंग्वेज है कंपेयर टू अदर लैंग्वेज। इसीलिए हम माइक्रो एम्बेडेड सिस्टम जित-, की जितनी भी एप्लीकेशन बनाते हैं वो सी लैंग्वेज की हेल्प से बनाते हैं। जावा की हेल्प से भी बना सकते हैं, लेकिन ये उतना फास्ट नहीं होता compare to C language. Okay, I hope आप ये समझ पाए होंगे आज का कॉन्सेप्ट जो कि इंटरव्यू के बिहाफ से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर आपको किसी प्रकार के इस क्वेश्चन में डाउट रहे तो फील फ्री आप कमेंट कीजिए, हम आपके कमेंट का आंसर देने के लिए हर समय रेडी रहेंगे।